नमस्कार, मैं Vipul Singh आप सभी का हमारे इस YouTube channel BHU Study Capital पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज से शुरू हुआ है BHU Entrance Exam 2020। पीटी की परीक्षा थी आज BHU की, जहां पर BHU में कुछ ऑफलाइन सेंटर्स थे और बाकी शहरों में और बनारस में भी बाकी जगहों पर ऑनलाइन सेंटर्स थे। तो आज जो पहला परीक्षा शुरू हुआ है, जो पहली परीक्षा आज थी, उसमें ऑनलाइन सेंटर्स में क्या व्यवस्था थी, सेफ था अनसेफ था, क्योंकि आप लोग लगातार जिनका आगे आने वाली जिनकी परीक्षाएं हैं उसमें आप लोग लगातार क्वेरी में हैं, लगातार आप लोग परेशान हैं कि आखिर व्यवस्थाएं कैसी थीं। तो आज सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, किस प्रकार से आपका पूरा प्रोसेस चला, सारी चीज़ें डिटेल करूंगा। लेकिन उससे पहले जो अभी चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि BHU Study Capital आपको लगातार BHU से रिलेटेड सूचनाएं, जानकारियाँ और अपडेट समय पर और सही जानकारियाँ आप तक पहुँचाता रहता है। सबसे पहले मैं बात करूं आज के इस ऑनलाइन सेंटर्स के हाल की, उससे पहले आपको बता दूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि मैं जल्द ही आप सभी के लिए ऐसे वीडियोज लेकर के आऊँगा जिसमें पूरा प्रोसेस, क्या इस समय 2020 में किस प्रकार से आपका ऑनलाइन पेपर हो रहा है, पूरा प्रोसेस, ताकि आप सभी, बहुत से लोग ऑनलाइन पेपर को लेकर के भी परेशान हैं कि ऑनलाइन पेपर देते कैसे हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको हमारे इस चैनल पर बताई जाएंगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। अब मैं बात करता हूँ आज की व्यवस्था की। सबसे पहले BHU में कुछ ऑफलाइन सेंटर्स थे, बहुत कम संख्या थी, और जो BHU पूरा जोन है यानी डीएलडब्ल्यू सुंदरपुर सब कुछ लेकर के मुश्किल से 2000 छात्र थे, वो भी तीन पाली में थे, यानी सात सात सौ छात्र करके। तो इसका मतलब सबसे पहले बता दूं कि जो सेंटर्स हैं उनमें जो संख्या है लगभग 50% कर दी गई है, यानी जिस सेंटर पर पहले 100 संख्या होती थी उस पर 50 कर दी गई है। इस प्रकार से सेंटर्स को डिवाइड किया गया, यानी BHU ने इस बार पैसा खर्चा किया अपने सेंटर में और सेंटर डिवाइड अच्छे से किया गया है, यानी काफ़ी सेंटर्स बनाए गए हैं हर एक शहर में, इसलिए इसको लेकर के परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप सभी सबसे पहले अपने सेंटर पर पहुंचेंगे, जहां पर भी आपका सेंटर होगा। हर एक शहर में बहुत अधिक सेंटर, जितने भी कंप्यूटर सेंटर्स हैं, जितने भी टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स हैं, सबको लेकर के, सबसे परमिशन लेकर के वहां पर सेंटर्स बनाए गए हैं। और BHU में मैं आपको हाल बताऊंगा कुछ देर बाद किसी और वीडियो के माध्यम से। BHU में भी पूरी तरह से सुचारू व्यवस्था थी और पूरी तरह से, क्योंकि संख्या बहुत ही कम कर दी गई थी, जैसा कि मैं आपको बीएड वाले एग्जाम में दिखाया था जब यूपी बीएड का एग्जाम था तो उसमें संख्या काफ़ी ज़्यादा थी। मैं आपको लाइव भी दिखाया था कि किस प्रकार से भीड़ थी, लेकिन BHU Entrance Exam में ऐसा BHU के कैंपस में नहीं दिखा। ऑनलाइन सेंटर्स पर जब आप पहुंचेंगे, सबसे पहले आपकी थर्मल स्क्रीनिंग हो रही थी, उसके बाद आपको बाकायदा सैनिटाइजेशन किया जा रहा था, यानी आपका जो हाथ है, जो भी आप, आपके पास की वगैरह है, मोबाइल वगैरह है, उसे सैनिटाइज किया जा रहा था। उसके बाद जब आप जाते हैं तो पूरी तरह से जो एक गोला बनाया जा रहा है दो मीटर डिस्टेंस के लिए, वो सारे सेंटर्स पर बनाया गया था। और मैं सिर्फ एक सेंटर पर नहीं घूमा, मैं सिधौना यहाँ पर गया, फिर आपका बता रहा हूँ वहाँ क्या कहते हैं पांडेपुर साइड में, फिर इधर सारनाथ, आशापुर, डीएलडब्ल्यू, जिधर भी बनारस के सेंटर्स थे, लगभग मैंने बहुत सारे ऑनलाइन सेंटर्स पर मैं घूमा और सारी व्यवस्थाएं मैं देखने का प्रयास कर रहा था कि क्या ऐसा तो नहीं है कि कोई एक सेंटर अपनी बढ़िया व्यवस्था किया है कि BHU के आदेश का पालन कर रहा है। लेकिन मैंने देखा कि BHU ने, मुझे लगता है कि एकदम सख्त आदेश दिया गया है और सारे सेंटर्स ने पैसा खर्च किया है, BHU ने पैसा खर्च किया है और सारी व्यवस्थाएं सुचारू ढंग से चल रही हैं, यानी पूरी तरह से व्यवस्थाएं थी। सैनिटाइजेशन आपका किया गया, थर्मल स्क्रीनिंग हुई, पूरी तरह से डिस्टेंसिंग पालन किया जा रहा था और हर एक सेंटर पर बहुत कम संख्या दी गई थी, यानी लगभग संख्या जो पहले दुगनी रहती थी उसे आधी कर दी गई थी, यानी लगभग वन पचास परसेंट की संख्या थी, जितनी संख्या होनी चाहिए थी हमेशा सौ होती थी तो वो पचास संख्या थी। उसके बाद आप सभी जब जाएंगे, आपका जो एक वेरिफिकेशन होता था वो वेरिफिकेशन हुआ, यानी उसमें भी आपका थंब इंप्रेशन नहीं लिया जा रहा है। ये जो कोविड वाली समस्या है उसकी वजह से जो आपका ऑनलाइन एग्जाम है उसमें थंब इंप्रेशन नहीं लिया जा रहा है, सिर्फ आपके बायोमेट्रिक में आपका फेस रिकॉग्नाइज किया जा रहा है कि आपके फेस से आपको रिकॉग्नाइज किया जा रहा है। सिर्फ वहाँ पर आपका फेस रिकॉग्नाइज करके फिर आपका सीट नंबर दे करके आपको आप, आपके लैब में जहाँ पर भी आपके कंप्यूटर्स लगे हुए हैं वहाँ पर आपको भेज दिया जा रहा है। तो पूरी व्यवस्था मैं आपको स्पष्ट बता रहा हूँ। मैं बहुत से सेंटर्स पर घूमा हूँ ऑनलाइन, आज दिन भर यही कर रहा था, मैं चेक कर रहा था सेंटर्स पर जा करके कि क्या व्यवस्थाएं हैं। बहुत से सेंटर्स पर घूमा, पूरे बनारस शहर में घूमा और सारे मतलब सेंटर्स का मैं जो एक रिव्यू दे रहा हूं आपको कि सारे जगह पर व्यवस्थाएं बहुत ही अच्छी थी। आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप अच्छे से एंट्रेंस एग्जाम आपसे भी तैयारी कीजिए जिनका आगे आने वाले एंट्रेंस एग्जाम है। और मैं जल्दी आपको वीडियोज और दे रहा हूँ जिसमें BHU में बताऊँगा क्या हाल था। उसके बाद आप सभी को ऑनलाइन पेपर देना कैसे, क्योंकि बहुत से लोग ऑनलाइन पेपर को लेकर के परेशान हैं। सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल करूंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। BHU Study Capital आपको लगातार BHU से रिलेटेड Update, सूचनाएं और जानकारियां देता रहेगा, इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।